भारत के सर्वश्रेष्ठ पुरस्कारों में से एक पद्म पुरस्कार 2024 की घोषणा हो चुकी है और फ्रेंड्स ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ट्रेंडिंग है अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो। तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स हर exam में ना इस टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं और अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो exam में आपको इस वीडियो से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा, ये आपके रवि सर का वादा है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ पद्म पुरस्कार के बारे में। पद्म पुरस्कार भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मानों में से एक है। हर साल गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी की पूर्व संध्या पर इसकी घोषणा की जाती है। यह ऐसी सभी गतिविधियों या विषय के क्षेत्रों में उपलब्धियों की पहचान करता है जिनमें सार्वजनिक सेवा का तत्व शामिल है। पद्म पुरस्कार जो है ये गृह मंत्रालय के तत्वावधान में आते हैं। मतलब फ्रेंड्स मैंने आपको यहाँ पे ये बताया कि जो पद्म पुरस्कार है ना ये भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मानों में से एक है और भारत का जो सर्व सर्वश्रेष्ठ नागरिक सम्मान है वो तो आपको पता ही है, भारत रत्न है, ठीक है। तो 2024 में भारत रत्न की वीडियो भी मैंने डाल दी हुई है कंप्लीट, वो भी आप ज़रूर देख लेना। नेक्स्ट है हमारा पॉइंट, यह पुरस्कार विभिन्न विषयों गतिविधियों के क्षेत्रों में दिए जाते हैं जैसे कला, सामाजिक कार्य, सार्वजनिक मामले, विज्ञान और इंजीनियरिंग, व्यापार व उद्योग, चिकित्सा, साहित्य एवं शिक्षा, खेल, सिविल सेवा आदि। पद्म पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ चौवन में प्रारंभ किए गए थे। वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर, 1978, 1979 तथा 1993 से 1997 के दौरान थोड़े से अंतराल को छोड़कर यह पुरस्कार प्रत्येक वर्ष गणतंत्र दिवस पर घोषित किए जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट, एक वर्ष में प्रदान किए जाने वाले कुल पद्म पुरस्कारों की संख्या 120 से अधिक नहीं होनी चाहिए। यह पुरस्कार जो है तीन श्रेणियों में दिए जाते हैं। नंबर वन पे आता है padma vibhushan, नंबर टू पे padma bhushan, नंबर थ्री पे padma shri. मतलब फ्रेंड्स जो पद्म पुरस्कार होता है ना इसकी तीन कैटेगरी हैं। सबसे ऊपर आता है padma vibhushan, फिर आता है padma bhushan, फिर आता है padma shri. Padma vibhushan जो है ये असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। Padma bhushan उच्च क्रम की विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। padma shri प्रतिष्ठित सेवा के लिए दिया जाता है। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक पॉइंट और समझना है कि मैंने आपको यहाँ पे ये बताया था कि एक वर्ष में ना 120 से अधिक लोगों को ना पद्म पुरस्कार नहीं मिलते हैं, लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, नंबर 120 से बढ़ सकते हैं। तब तब बढ़ेंगे जब हम मरणोपरांत तथा विदेशियों को बीच में ऐड कर देते हैं। मतलब 120 जो है ना, ठीक है, 120 में मरणोपरांत और विदेशी ऐड नहीं होते हैं, ठीक है। अगर हम इसको ऐड करेंगे तो इनकी संख्या बढ़ जाती है। इसलिए फ्रेंड 2024 में ना कुल मिलाकर 132 लोगों को मिला है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा 132 क्यों मिला, 132 क्यों हो गया। बल्कि हमने एक तो कहा कि 120 लोगों को ही मिलता है, लेकिन अगर उसमें हम मरणोपरांत या विदेशी जोड़ देते हैं तो फिर इसकी संख्या बढ़ सकती है। इसलिए 2024 में 132 लोगों को मिला है पद्म पुरस्कार। तो चलिए हमारा क्वेश्चन भी आ गया है। पहला क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 2024 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार दिए गए हैं?
राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी 132। वर्ष 2024 में कुल मिलाकर 132 लोगों को पद्म पुरस्कार मिले हैं। डिटेल में अगर हम समझें, भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 2024 के लिए 132 पद्म पुरस्कारों के लिए मंजूरी दी है। इन पुरस्कारों की सूची में अगर हम बात करें कि padma vibhushan 5 व्यक्तियों को मिला है, padma bhushan 17 लोगों को मिला है, padma shri एक सौ दी-, 110, कुल मिला के ये हो जाता है 132। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, पद्म पुरस्कार विजेताओं की घोषणा किस दिन की जाती है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी गणतंत्र दिवस यानी कि रिपब्लिक डे, या बोल सकते हो 26 जनवरी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, पद्म पुरस्कार को कौन प्रदान करता है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी भारत के राष्ट्रपति पद्म पुरस्कार को प्रदान करते हैं। और आपको बताना चाहता हूँ, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू भारत के 15वें और वर्तमान राष्ट्रपति के रूप में कार्यरत हैं, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। 2024 में कितने लोगों को padma vibhushan से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी 5। 2024 में कुल मिला के 5 लोगों को मिला है padma vibhushan. डिटेल में अगर हम समझें, मैं आपको ये 5 विजेताओं के नाम बता देता हूं जिनको मिला है 2024 में padma vibhushan. तो सबसे पहले हम बात करेंगे सुश्री वैजयंती माला बाली, इनको कला के क्षेत्र में मिला है और ये तमिलनाडु की हैं। सेकंड नंबर पे हैं कोनिडेला चिरंजीवी, कला के क्षेत्र में मिला है, ये आंध्र प्रदेश के हैं। श्री एम वेंकैया नायडू सार्वजनिक मामलों के क्षेत्र में आंध्र प्रदेश के हैं ये। श्री बिंदेश्वर पाठक, इनको मरणोपरांत मिला है सामाजिक कार्य के क्षेत्र में और ये बिहार के हैं। सुश्री पद्मा सुब्रमण्यम, इनको कला के क्षेत्र में मिला है, ये तमिलनाडु के हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, 2024 में कितनी महिलाओं को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी 30। 2024 में कुल मिला के 30 महिलाओं, महिलाओं को मिला है पद्म पुरस्कार। अगला क्वेश्चन, 2024 में कितने लोगों को padma bhushan से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी 17। 17 लोगों को मिला है padma bhushan. डिटेल में अगर हम समझें, 17 विजेताओं के नाम मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले हम बात करेंगे फातिमा बीवी की, इनको मरणोपरांत मिला है सार्वजनिक मामलों के क्षेत्र में और ये केरल राज्य की हैं। उसके बाद है हॉर्मुसजी एन कामा, इनको साहित्य एवं शिक्षा पत्रकारिता के क्षेत्र में मिला है, महाराष्ट्र के हैं। मिथुन चक्रवर्ती काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है, कला के क्षेत्र में मिला है इनको, पश्चिम बंगाल के हैं। सीताराम जिंदल व्यापार एवं उद्योग के क्षेत्र में कर्नाटक के हैं।
यंग लियो, ये आपने नाम याद रखना है फ्रेंड्स, ये विदेशी हैं, ठीक है। और आपको बताना चाहता हूँ फॉक्सकॉन कंपनी जो है ना ताइवान के, उसके चेयरमैन है ये यंग लियो, ठीक है। तो इनको मिला है व्यापार एवं उद्योग के क्षेत्र में, ताइवान के हैं। अश्विन बालचंद मेहता, इनको मिला है दवा के यानी कि मेडिसिन के क्षेत्र में, महाराष्ट्र के हैं। इसके बाद है सत्यव्रत मुखर्जी, मरणोपरांत मिला है सार्वजनिक मामलों के क्षेत्र में, पश्चिम बंगाल के हैं। राम नायक सार्वजनिक मामलों के क्षेत्र में महाराष्ट्र के हैं। फिर जितने भी आपको मैं नाम बता रहा हूँ ना, सब आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है तेजस मधुसूदन पटेल, मेडिसिन के क्षेत्र में गुजरात के हैं। उसके बाद है ओलानचेरी राजगोपाल, सार्वजनिक मामलों के क्षेत्र में केरल के हैं ये। उसके बाद है दत्तात्रेय अंबादास मयालू उर्फ राजदत्त, कला के क्षेत्र में महाराष्ट्र के हैं। उसके बाद है तोग दानरेन पोछे, अध्यात्मवाद के क्षेत्र में लद्दाख के हैं। उसके बाद है प्यारेलाल शर्मा, कला के क्षेत्र में महाराष्ट्र के हैं। चंदेश्वर प्रसाद ठाकुर, दवा के क्षेत्र में बिहार के हैं। उषा उत्थुप, कला के क्षेत्र में मिला है इनको, पश्चिम बंगाल के हैं। विजयकांत, इनको मरणोपरांत मिला है कला के क्षेत्र में, तमिलनाडु से है। कुंदन व्यास, साहित्य एवं शिक्षा पत्रकारिता के क्षेत्र में महाराष्ट्र। मतलब फ्रेंड्स कुल सत्रह लोगों को मिला है पद्म भूषण। आई होप आपको पता लग गया होगा। और उसके ऊपर मैंने आपको बताया था कि पांच विजेताओं, पांच लोग ने जीता है padma vibhushan 2024 में। ये सभी नाम आपने ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, 2024 में कितने लोगों को padma shri से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी 110। 2024 में कुल मिलाकर 110 लोगों को मिला है padma shri. Padma shri जीतने वाले जो प्रमुख लोग हैं उनके नाम मैं आपको बता देता हूँ। रोहन मनचंदा बोपन्ना, इनको खेल के क्षेत्र में मिला है, कर्नाटक के हैं, ठीक है, टेनिस खिलाड़ी हैं, आप सभी जानते होंगे बोपन्ना का नाम। शांति देवी पासवान एवं श्री शिवन पासवान, ये जोड़ी हैं, इनको कला के क्षेत्र में मिला है, ये नाम आपने याद रखना है, बिहार के हैं। सुरेंद्र मोहन मिश्र मरणोपरांत मिला है कला के क्षेत्र में। उसके बाद है पकारावूर चित्रन नंबूदरीपाद मरणोपरांत मिला है साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में। हरीश नायक साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में। बाबूराम यादव, किरण नादर, चामी मुर्मू, रामचेत चौधरी, गुलाम नबी डार, हरबिंदर सिंह, नेपाल चंद्र सूत्रधार, इनको मरणोपरांत मिला है। रवि प्रकाश सिंह, किरण व्यास, उर्मिला श्रीवास्तव, गोदावरी सिंह। नेक्स्ट है खलील अहमद, सोमदत्त बट्टू, अशोक कुमार विश्वास, मेमोरी लेन चकमा, जोशना चिनप्पा, महावीर सिंह गुड्डू, सत्येंद्र सिंह लोहिया, शैलेश नायक, इन सभी को मिला है padma shri. ये प्रमुख नाम थे जो मैंने आपके सामने डिस्कस करे। अगला क्वेश्चन है हमारा, 2024 में कितने लोगों को विदेशी एनआरआई, पीआईओ, ओआईसी श्रेणी में कितने लोगों को पद्म पुरस्कार प्रदान किए गए हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी आठ।
और फ्रेंड्स मैं आपको ये आठ लोगों के नाम बता देता हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं यंग लियो की, इनको व्यापार और उद्योग के क्षेत्र में मिला है, ताइवान के हैं, पद्म भूषण इनको मिला है। अब बाकी जितने भी हैं फ्रेंड्स इनको मिला है पद्मश्री, इनके भी नाम देख लेते हैं। Rezwana Chaudhary Banya, Charlotte Chopin, Pierre Sylvain Filliozat, Rasindran Muthuvel, Fred Negret, Ravi Prakash Singh, Kiran Vyas. फिर इस वीडियो कम से कम आप दो से तीन बार ज़रूर देखना ताकि आपको हर एक क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष की गई थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौवन में। उन्नीस सौ चौवन में पद्म पुरस्कार की स्थापना हुई थी। पद्म पुरस्कार के तीन प्रकार क्या हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, padma vibhushan, Padma Bhushan और पद्मश्री। ये है पद्म पुरस्कार के तीन प्रकार। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का पहला सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए भारत रत्न। भारत रत्न जो है ये भारत का पहला सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, बिहार के किस पूर्व मुख्यमंत्री को मरणोपरांत देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न 2024 से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी कर्पूरी ठाकुर। ये आपको ध्यान रखना है, यह है फोटो कर्पूरी ठाकुर जी की। डिटेल में अगर हम समझें, कर्पूरी ठाकुर पिछड़े वर्गों के हितों की वकालत करने के लिए जाने जाते हैं। कर्पूरी ठाकुर दो बार बिहार के मुख्यमंत्री रहे हैं। पहली बार 22 दिसंबर 1970 से 2 जून 1971 तक, दूसरी बार 24 जून 1977 से 21 अप्रैल उन्नीस सौ इक्कीस अप्रैल 1979 तक। कर्पूरी ठाकुर की 24 जनवरी 2024 को सौवीं जयंती मनाई गई है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी padma vibhushan. Padma vibhushan जो है ये भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। नेक्स्ट है, भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? आंसर हो जाएगा option C Padma Bhushan. Next question कर लेते हैं, भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? आंसर हो जाता है ऑप्शन डी padma shri जो है ये भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत के किस पूर्व उपराष्ट्रपति को पद्म विभूषण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए श्री वेंकैया नायडू। श्री वेंकैया नायडू को padma vibhushan पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है और ये भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति हैं। यह है इनकी फोटो। नेक्स्ट है, किस व्यक्ति को मरणोपरांत पद्म विभूषण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए श्री बिंदेश्वर पाठक।
बिंदेश्वर पाठक जी ने सुलभ शौचालय संस्थान की स्थापना की है और भारत में स्वच्छता एवं स्वास्थ्य की दिशा में सुधार और सामाजिक परिवर्तन किए हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज को मरणोपरांत पद्म भूषण 2024 से सम्मानित किया गया है, इनका नाम क्या था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी फातिमा बीवी। डिटेल में अगर हम समझें, फातिमा बीवी भारत के सर्वोच्च न्यायालय का हिस्सा बनने वाली पहली महिला न्यायाधीश बनी और देश के किसी भी उच्च न्यायपालिका में नियुक्त होने वाली पहली मुस्लिम महिला भी बनी है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, कितने लोगों को मरणोपरांत पद्म पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए नौ। नौ लोगों को मरणोपरांत पद्म पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। डिटेल में अगर हम समझें, हम ये जान लेते हैं ये नौ लोग कौन-कौन से हैं। सबसे पहले बात करते हैं बिंदेश्वर पाठक, पाठक जी की, मरणोपरांत मिला इनको padma vibhushan. फातिमा बीवी, इनको भी मरणोपरांत मिला है padma bhushan, ठीक है। उसके बाद है सत्यव्रत मुखर्जी, इनको भी मरणोपरांत मिला है padma bhushan. उसके बाद है तोगदानरिन पोछे, इनको मिला है padma bhushan. विजयकांत, इनको मिला है padma bhushan. नेपाल चंद्र सूत्रधार, padma shri मिला है इनको। उसके बाद है पकारावुर चित्रन नंबूदरपाद padma shri, हरीश नायक padma shri, सुरेंद्र मोहन मिश्र, इनको मिला है padma shri. नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, श्री ना श्री राम नायक को पद्म भूषण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है, यह किस राज्य के राज्यपाल थे? एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल थे श्री राम नायक और इनको मिला है 2024 में पद्म भूषण पुरस्कार। नेक्स्ट है, अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती को पद्म पुरस्कार 2024 में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पद्म भूषण पुरस्कार से। नेक्स्ट है, 2024 में किस एकमात्र विदेशी को पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यंग लियू, कहाँ के हैं? ताइवान के हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये फॉक्सकॉन कंपनी के चेयरमैन हैं। भारत सरकार ने मल्टीनेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी फॉक्सकॉन के चेयरमैन यंग लियो को पद्म भूषण से सम्मानित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करवाने से पहले फ्रेंड्स आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। आपके रवि सर की जो ई बुक की वेबसाइट है वो आ चुकी है W W W dot Ravi books P D F dot com. Friends यहाँ पे आपको आपके रवि सर की जो Current Affairs की eBOOK है वार्षिकी 2023 ये मिल जाती है। आपके रवि सर ने बेस्ट कंटेंट रखा है अपनी Current Affairs की eBOOK में। 5000 के आसपास हमने लगभग क्वेश्चन रखे हैं। सभी क्वेश्चन हमने इसमें जितने भी टॉपिक के क्वेश्चन होते हैं सभी हमने इस eBOOK में कवर कर दिए हैं। मतलब अब तक की सबसे बेस्ट Current Affairs की eBOOK है ये पूरे मार्केट में। 95% से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली आपको हमारी eBOOK से देखने को मिल जाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और इसी के साथ Polity की, Geography की, History की eBOOK भी अवेलेबल है हमारी वेबसाइट के ऊपर। मोबाइल एप्लीकेशन भी आप ज़रूर इंस्टॉल कर लें, प्ले स्टोर पे अवेलेबल है हमारा Ravi study I Q G के नाम से।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत की पहली महिला महावत वह एलिफेंट गर्ल के नाम से मशहूर सड़सठ वर्षीय पार्वती बरुआ को पद्मश्री पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। वह किस राज्य से है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए असम। नेक्स्ट है हमारा, नारियल अम्मा के नाम से मशहूर 69 साल की के चेलामल को 2024 के लिए पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है। वह किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दक्षिण अंडमान की हैं, अंडमान निकोबार केंद्र शासित प्रदेश से। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत की पहली महिला हरिकथा गायिका का नाम क्या है जिन्हें 2024 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाता है option A Uma Maheshwari D. Next है हमारा क्वेश्चन, 2024 में किस टेनिस स्टार खिलाड़ी को पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रोहन बोपन्ना, कर्नाटक के हैं। यह है इनकी फोटो। नेक्स्ट है, 2024 में सबसे ज़्यादा पद्म पुरस्कार किस राज्य ने जीते हैं? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए महाराष्ट्र ने सबसे ज़्यादा पद्म पुरस्कार जीते हैं 2024 में। 2024 में महाराष्ट्र की कुल 12 हस्तियों ने पद्म पुरस्कार जीते हैं। छह लोगों को देश का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है, वहीं छह लोगों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, 2024 में किस अनुभवी स्क्वैश खिलाड़ी को पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी जोशना चिनप्पा, तमिलनाडु की है ये। और फ्रेंड्स मैं आपको ना पद्मश्री पुरस्कार जो जिनको मिला है कुछ खिलाड़ियों के नाम बता देता हूँ। रोहन बोपन्ना, ठीक है, जोशना चिनप्पा, उदय विश्वनाथ देशपांडे, गौरव खन्ना, सत्येंद्र सिंह लोहिया, हरबिंदर सिंह कोच हैं ये, पूर्णिमा महतो। और फ्रेंड्स हम ना कुछ अन्य महत्वपूर्ण नाम भी देख लेते हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। जिंदल एल्युमिनियम के अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक सीताराम जिंदल, ठीक है, इनको पद्म विभूषण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है आपके लिए ये। Banker Kalpana Morparia global investment bank JP Morgan and company की भारत इकाई की सीईओ हैं, इन्हें 2024 में पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। एचसीएल टेक्नोलॉजीज के फाउंडर शिव नादर की पत्नी किरण नादर को भी पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, जनजातीय कल्याण के लिए समर्पित झारखंड के जशपुर जिले के आदिवासी कल्याणकर्ता जागेश्वर यादव को पद्मश्री 2024 मिला है। इसी के साथ सिरसा के दिव्यांग सामाजिक कार्यकर्ता गुरविंदर सिंह ने बेघर निराश्रित महिलाओं की बेहतरी के लिए और अनाथ व दिव्यांगजनों के लिए काम किया है। इन्हें 2024 में पद्मश्री मिला है।
अगला क्वेश्चन है, पद्म पुरस्कार एक वर्ष में अधिकतम कितने लोगों को दिया जा सकता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 120 लोगों को। नेक्स्ट है, पद्म पुरस्कार में कितने रुपए की नगद राशि दी जाती है? राइट आंसर है कोई नगद राशि नहीं मिलती पद्म पुरस्कार में, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, पद्म पुरस्कार किस वर्ष नहीं दिए गए थे? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। 1978 में नहीं दिए गए, उन्नीस सौ उनासी में नहीं दिए गए, फिर उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ संतानवे के बीच नहीं दिए गए। ठीक है फ्रेंड्स, ये डेट आपने याद रखनी है। 1978 में नहीं मिला, 1979 में नहीं मिला और 1993 से 1997 के बीच में पद्म पुरस्कार नहीं दिए गए। अगला क्वेश्चन है, padma vibhushan पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले खिलाड़ी कौन हैं? एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विश्वनाथ आनंद। विश्वनाथ आनंद भारत के सर्वोच्च खेल सम्मान उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के भी पहले प्राप्तकर्ता थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नया नाम क्या है? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। अगला क्वेश्चन है, किसे सबसे पहले खेल में पद्मश्री प्राप्त हुआ था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बलबीर सिंह दोसांझ। बलबीर सिंह दोसांझ उन्नीस सौ सत्तावन में हॉकी के लिए पद्मश्री के पहले प्राप्तकर्ता थे। अगला क्वेश्चन है, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले एथलीट कौन थे? राइट आंसर हो जाता है option A Milkha Singh. Next है, हॉकी के जादूगर कहे जाने वाले मेजर ध्यानचंद को पद्म भूषण पुरस्कार किस वर्ष प्रदान किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1956 में। यह कंप्लीट। अब आपके लिए आ गया है दो क्वेश्चन का टेस्ट, जिसका आंसर आपने देना है कमेंट बॉक्स में। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए आप पहले क्वेश्चन का टेस्ट लगा लीजिए। वर्ष 2024 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार दिए गए हैं? चार ऑप्शन है आपके पास, आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। दूसरा क्वेश्चन है, बिहार के किस पूर्व मुख्यमंत्री को मरणोपरांत देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न 2024 से सम्मानित किया गया है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी आपने अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो कंटेंट और आपके रवि सर की मेहनत पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आ गई है, आपके रवि सर की जो ई बुक की वेबसाइट है वो आ चुकी है W W W dot Ravi books P D F dot com. ठीक है, गूगल पर जाके आपको सर्च करना है, यहाँ पे आपको रवि सर की ऑल सब्जेक्ट की बुक मिल जाती है, current affairs, polity, history, geography. ठीक है फ्रेंड्स, मतलब अपने exam की तैयारी आप कर सकते हो कम टाइम में। बेस्ट कॉन्टेंट रखा गया है हमारी eBOOK में। ठीक है फ्रेंड्स, एक प्रकार का ये नोट्स है आपके लिए एग्जाम से पहले। ठीक है फ्रेंड्स, और मोबाइल एप्लीकेशन भी आप ज़रूर इंस्टॉल कर लेना, प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, Ravi study I Q G के नाम से है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.